तो डियर, आज हम बात करने वाले हैं UP B.Ed entrance examinations कला वर्ग की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि है चक्षु प्रकाशन की। इस बुक की सबसे बेस्ट खासियत क्या है उसको हम लोग बात करते हैं। देखो, सबसे इंपॉर्टेंट इसमें है कि इसमें 2700 महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो कि एग्जामिनेशंस में आते हैं, रिपीट वाले क्वेश्चंस हैं। प्लस आपको यहाँ पर 5 साल के क्वेश्चन पेपर मिलता है, 2017 से 2021। One of the best book है कला वर्ग के लिए चक्षु प्रकाशन। इस बुक की खासियत एक और है कि विषय सूची जो है ना वो बिल्कुल अच्छे से डिफाइन किया जाए। सामान्य ज्ञान आप बात करते हैं तो इंडियन हिस्ट्री, आपको इंडियन जियोग्राफी, उसके बाद वर्ल्ड जियोग्राफी, पॉलिटी, ठीक है, तो अच्छे से डिफाइन किया गया है। साइंस भी, मिसलिनियस भी, तो सामान्य ज्ञान सेक्शन वाइज सामान्य ज्ञान दिया हुआ है। उसके बाद अगर जाते हैं सेक्शन बी भी आपको दिया हुआ है, जिसमें आप हिंदी की प्रिपरेशन करते हैं और आप जानते हैं कि हिंदी 50 क्वेश्चन आता है। उसके बाद इंग्लिश की प्रिपरेशन भी यहाँ से आप कर सकते हो, ठीक है, रीजनिंग भी यहाँ से सॉल्व कर सकते हो, कला वर्ग भी सॉल्व कर सकते हो। तो one of the best book है, आपको परचेस करना है तो आप Description में जाके वहाँ से परचेस कर सकते हैं। ऑनलाइन भी मिल जाएगा और ऑफलाइन भी मिल जाएगा। Description में इसका लिंक मैं दे दूँगा। चक्षु प्रकाशन की प्रैक्टिस सेट भी अवेलेबल है मार्केट में, तो ऑफलाइन ऑनलाइन कहीं से भी आप परचेस कर सकते हैं। अगर आपको ऑनलाइन परचेस करना है अमेज़न फ्लिपकार्ट पे, तो उसका लिंक आपको Description में दे देता हूँ, वहाँ से आप परचेज कर लीजिए, या फिर आप नियरेस्ट शॉप पे जाके आप परचेस कर सकते हैं इसका प्रैक्टिस सेट भी और स्टडी गाइड भी। हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। बीएड प्रवेश परीक्षा 2022 के लिए जीके का टेस्ट हम लोग डेली करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। क्वेश्चन आपका ये है कि भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को किस केस में फांसी की सजा सुनाया गया था? अलीपुर षड्यंत्र केस में, या लाहौर षड्यंत्र केस में, या ककोरी षड्यंत्र केस में, या फिर कानपुर षड्यंत्र केस में। ठीक है, 73 नंबर क्वेश्चन है। तो जैसे कि आपको पता है कि 23 मार्च को, 23 मार्च 1931 इस दिन को लाहौर षड्यंत्र केस में फांसी की सजा सुनाया गया था। लाहौर षड्यंत्र केस में 23 मार्च 1931 को भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी की सजा सुनाया गया था। एक क्वेश्चन और आपको याद रखना है भगत सिंह से संबंधित, वो क्या है कि नौजवान, क्वेश्चन आपका बनेगा कि नौजवान भारत सभा, तो आपसे पूछ सकता है कभी भी एग्जामिनेशन में कि नौजवान भारत सभा जो है इसको किसने स्थापित किया था, तो ये भगत सिंह ने स्थापित किया था। ठीक है, तो इस चीज़ को आपको याद रखना है।
चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त को निम्न में से किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? पॉलिटी का बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। मुख्य चुनाव आयुक्त जो होते हैं उनको नियुक्ति प्रदान की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा, ठीक है। और इनका कार्यकाल कितना होता है? मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल 6 वर्ष का अवधि, या 6 वर्ष, या फिर आप अगर इनकी एज 65 साल हो जाता है तब भी ये रिटायर्ड हो जाते हैं, ठीक है। सपोज जैसे कि 65 साल के हो गए और उनका जो 6 वर्ष का जो कार्यकाल है वो 5 वर्ष ही हुआ है, लेकिन वो 65 साल के हो गए तो यहीं पर इनका कार्यकाल समाप्त हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो उस समय जो अध्यक्ष थे वो थे जेबी कृपलानी। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन ए आपका करेक्ट है, जेबी कृपलानी। और ब्रिटेन के प्रधानमंत्री क्लाइमेंट इटली लेबर पार्टी के थे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे पूछा यह था कि कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे, तो जेबी कृपलानी, ऑप्शन ए आपका करेक्ट है। नेक्स्ट, मौर्य काल में शिक्षा ग्रहण करने का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था। मौर्य काल में शिक्षा ग्रहण करने का जो एक केंद्र था ना, वो था तक्षशिला। क्या था? तक्षशिला था, तक्षशिला। और वहाँ के हम आचार्य कह सकते हैं या शिक्षक बोल सकते हो, चाणक्य थे। कौन थे? चाणक्य, ठीक है, चाणक्य। तो चाणक्य ने तक्षशिला में शिक्षक की भूमिका निभा रहे थे और वहाँ पर उन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य को शिक्षा भी दिया था, ठीक है। प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान अश्वघोष किसके समकालीन थे? किसके समकालीन थे? आसान क्वेश्चन है, कनिष्ठ, ठीक है। तो विद्वान थे, बौद्ध विद्वान थे अश्वघोष, ये आपके कनिष्ठ जो राजा थे इनके समकालीन थे, ठीक है। तो क्वेश्चन भी यही आपसे पूछ रहा था। जो अश्वघोष हैं, इन्होंने बुद्ध चरित संस्कृत में लिखा था, बुद्ध चरित संस्कृत में इन्होंने लिखा था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 79, किस वायसराय की हत्या उसके कार्यकाल में किया गया था? किस वायसराय की हत्या? तो ये भी आसान क्वेश्चन है, लॉर्ड मेयो, ठीक है। तो लॉर्ड मेयो को अफगान में मार दिया गया था, 1872 की बात है, ठीक है। तो 1872 ईस्वी में चाकू मारकर इनकी हत्या कर दिया गया था।
और इन्होंने लॉर्ड मेयर की एक चीज़ आपको याद रखना है, कभी एग्जाम में पूछ सकता है। इन्होंने 1872 में ही जिस वर्ष इनकी मृत्यु की गई, चाकू से मारकर इनके अफगान में इनकी हत्या कर दी गई थी, उस समय इन्होंने कृषि विभाग की स्थापना किया था। ठीक है, भारत में कृषि विभाग की स्थापना किया था 1872 में, और 1872 में इनकी मृत्यु भी हुआ था, लॉर्ड मेयो। क्लियर है। चलिए, निम्नलिखित में से किस स्थान पर मानव के साथ कुत्ते को दफनाया जाने का साक्ष्य मिला है, प्रमाण मिला है? मानव के साथ, मनुष्य के साथ कुत्ते को दफनाने का प्रमाण मिला है, तो यह प्रमाण मिला है आपका बुर्ज होम में। ठीक है, ऑप्शन ए आपका करेक्ट है, बुर्ज होम। ठीक है, बुर्ज होम कहाँ पर है? बुर्ज होम कश्मीर में है। ठीक है, कहाँ पर है डियर? यह कश्मीर में है। संसद में पहला लोकपाल विधेयक कब रखा गया था? संसद में, पार्लियामेंट में पहला लोकपाल विधेयक कब रखा गया था? तो ये रखा गया था 1968 में, और अभी तक लोकपाल जो बिल है वो 8 बार लोकसभा में रखा जा चुका है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 83। संविधान का कौन सा अनुच्छेद है, कॉन्स्टिट्यूशन का कौन सा ऐसा आर्टिकल है जो कि दोष सिद्ध, ध्यान से समझना, दोष सिद्ध के संबंध में अभियुक्तों को दोहरे दंड एवं स्व अभिशंसन से संरक्षण प्रदान करता है, संरक्षण प्रदान करता है, कौन सा आर्टिकल है? तो यह है आर्टिकल अनुच्छेद, आर्टिकल 20। ठीक है, अनुच्छेद 20। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीयों के विरोध के कारण, भारतीयों के विरोध के कारण बंगाल को फिर से कब एकीकृत किया गया? बंगाल को फिर से कब एकीकृत किया गया था? ये किया गया था आपका 1911 में। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, 1911 में। हुमायूं नामा के लेखक कौन है? हुमायूं नामा, इनकी लेखक है गुलबदन बेगम। ये तो मैंने कई बार आपको रिपीट भी करवाया अगर आप मेरी वीडियो देखते हो। और गुलबदन बेगम जो है ये आपका बाबर की पुत्री हैं। ठीक है, बाबर की क्या है? पुत्री हैं गुलबदन बेगम। इन्होंने हुमायूं नामा लिखा है। नेक्स्ट मूव करते हैं। निम्नांकित में से कौन एक वायुमंडल के ओजोन परत की मोटाई नापने वाली इकाई है? तो ये है आपका डाप्शन। ठीक है, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ओजोन लेयर की मोटाई नापने का जो इकाई है वो डाप्शन, ऑप्शन बी आपका करेक्ट है। इस चीज़ को आपको याद रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर 88 पे चलते हैं। किस प्रकार की फसलें मिट्टी की उत्पादकता को बढ़ाता है? तो जो दाल वाली जो फसलें हैं ना, वो मिट्टी की उत्पादकता को बढ़ाता है। ठीक है, तो ऑप्शन सी दाल, पल्स। ठीक है, 89, Bharat का निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है? प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है। तो इसको, इन क्वेश्चन को करने के लिए सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा होता है या कौन सा है। तो ऑप्शन सी आप देख रहे हैं विशाखापट्टनम, ये आपका एक प्राकृतिक बंदरगाह है, ठीक है, प्राकृतिक बंदरगाह है। और जो चेन्नई का है ये आपका एक कृत्रिम बंदरगाह है, कृत्रिम बंदरगाह है। कृत्रिम बंदरगाह समझते हो, जो मनुष्यों के द्वारा, हम लोगों के द्वारा जो बनाया जाता है वो कृत्रिम होता है, कृत्रिम बंदरगाह, ठीक है। और प्राकृतिक बंदरगाह जो नेचुरली होता है, ठीक है, प्राकृतिक बंदरगाह, और ये आपका चेन्नई में जो है वो कृत्रिम बंदरगाह है। और जो मुंबई वाला जो बंदरगाह है ना, इसको भी याद रखना है, यह देश का सबसे बड़ा बंदरगाह है। जो मुंबई बंदरगाह है यह देश का सबसे बड़ा बंदरगाह है। तो यहाँ पे 3-4 क्वेश्चन आपको कंप्लीट करना है, ठीक है। प्राकृतिक बंदरगाह विशाखापट्टनम में है, सबसे बड़ा बंदरगाह मुंबई में है, और कृत्रिम बंदरगाह ये आपका चेन्नई में है। नेक्स्ट, साधारण शब्दों में नेटवर्कों का नेटवर्क किसे कहते हैं? साधारण शब्दों में नेटवर्कों का नेटवर्क कहा जाता है आपका इंटरनेट को, ठीक है, तो ऑप्शन डी इंटरनेट। निम्न में से कौन सी क्रिया स्वेद वाष्पन से संबंधित है? स्वेद वाष्पन से संबंधित है। ऐसी कौन सी क्रिया है जो कि स्वेद वाष्पन से संबंधित है? ये है आपका ऊष्म शोषण क्रिया, ऊष्म शोषण क्रिया, ऑप्शन बी ऊष्म शोषण क्रिया। जल में घुलनशील विटामिन कौन सा है? दो चीज आपको याद रखना है, एक जल में घुलनशील विटामिन, एक वसा में घुलनशील विटामिन, ठीक है। तो जो बी और सी होता है, बी एंड सी, ये जो होते हैं ये आपके जल में घुलनशील होते हैं, ठीक है। जल में घुलनशील विटामिन होते हैं बी एंड सी, ओके। और ए डी ई ये जो होते हैं, ए डी ई ये आपके होते हैं वसा में, ठीक है, ये वसा में घुलनशील होते हैं। क्लियर है? तो 92 का क्या पूछा इसने? इसने पूछा जल में घुलनशील, एक मिनट, हाँ ठीक है, तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट है, ठीक है, जल में घुलनशील। नेक्स्ट, प्रकाश संश्लेषण में सूर्य के प्रकाश की कौन सी रश्मियों का पर्णहरित द्वारा सर्वाधिक उपयोग किया जाता है? तो यह आपका लाल है, ठीक है, रेड, ऑप्शन ए।
94, मिश्र धातु में किस पदार्थ के संयोग से निष्कलंक इस्पात या स्टेनलेस स्टील अचुंबकीय हो जाता है? स्टेनलेस स्टील अचुंबकीय हो जाता है। आपको एक चीज़ समझना होगा, जो स्टेनलेस स्टील होता है वह आपका दो चीज़ें से मिलकर बनता है। एक तो होता है जैसे निकल, इसमें एक होता है आपका क्रोमियम। क्रोमियम स्टेनलेस स्टील जो होता है जिसमें क्रोमियम आपका 15 से 20% होता है, ठीक है, और निकल जो होता है वो आपका होता है अराउंड 8 से 10%। स्टेनलेस स्टील कैसे बनता है? इसमें आपका क्रोमियम मिला होता है प्लस निकल मिला होता है। निकल जो होता है वो 8 से 10% होता है, क्रोमियम जो होता है 15 से 20% होता है, ठीक है। और क्वेश्चन जो पूछा है कि स्टेनलेस अचुंबकीय हो जाता है, तो इसमें जो है आपका क्रोमियम के मिश्रण से, ठीक है, क्रोमियम के मिश्रण से कौन सा धातु मिला जाता है? क्रोमियम। क्लियर है, और वो भी 15 से 20%। निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक उर्वरक नहीं है? कौन सा ऐसा है जो कि रासायनिक उर्वरक नहीं है? इजी क्वेश्चन है। सोडियम सल्फेट, इसको आपको याद कर रखना है, यह आपका रासायनिक उर्वरक नहीं है। क्लियर है, ऑप्शन बी 95 का। तो अगर यहाँ तक आपने वीडियो देखा है तो डेफिनेटली आपको एक लाइक देना होगा। आप शेयर भी कर सकते हो दोस्तों के साथ। लाइक से थोड़ा मोटिवेशन मिलता है तो डेफिनेटली आप लाइक किया करें। चैनल को सब्सक्राइब करना है, ये आप पे डिपेंड करता है। अगर सब्सक्राइब करते हैं तो बेल आइकन प्रेस कीजिए। Thank you for watching this video. Next video में फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स।